Rajasthan IT day, इसकी डेट्स 19, 20 और 21 मार्च रहने वाली है। ये जयपुर में होने वाला है। तो इस वीडियो में हम इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। उससे पहले एक ज़रूरी सूचना यह है कि इससे रिलेटेड दो वीडियोस मैं already YouTube channel Skilled Youth Gurukul जो कि हमारा है उस पर अपलोड कर चुका हूं। पहला वीडियो जो राजस्थान आईटी डे क्या है उसके बारे में डिटेल में है और उस वीडियो के अंदर गलती से डेट्स 20 और 21 मार्च हो गई है, कृपया उसे 19 से 21 मार्च समझा जाए। दूसरा जो वीडियो है वो इसके अंदर जो जॉब फेयर होने वाला है, आईटी जॉब फेयर, उसकी डेट्स 20 और 21 मार्च रहने वाली है। उसका भी एक रजिस्ट्रेशन करने का वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इस तरीके से राजस्थान आईटी डे क्या है पहला वीडियो और जॉब फेयर में रजिस्ट्रेशन का जो दूसरा वीडियो है उन दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इस वीडियो में हम रजिस्ट्रेशन के बारे में जानेंगे, कौन सी इवेंट्स में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो को डिटेल में डिस्कस करते हैं, कंटेंट को डिटेल में डिस्कस करते हैं। आप सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। अब ये जो राजस्थान आईटी डे है उसका जो डिटेल वीडियो कि राजस्थान आईटी डे क्या है और उसमें कौन से इवेंट्स है वो आप ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको आइडिया हो सके कि आपको किस इवेंट में पार्टिसिपेशन लेना चाहिए या आप ले सकते हैं। और इसमें एंट्री बिल्कुल फ्री है, तो आप ज़रूर इस इवेंट में पार्टिसिपेट कीजिएगा। आइए जानते हैं इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो बेसिकली अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये इसका इंटरफेस है। यहाँ पर इसके जो प्रोग्राम्स है उसके बारे में बताया गया है और प्रोग्राम के अंदर जो प्रोग्राम्स है वो कुछ ऐसे रहने वाले हैं। तो यहाँ तीन लिंक्स आपको दिए हुए हैं, register for IT day and carnival and run, register for hackathon और register for IT job fair. इस वीडियो में हम केवल ये जो पहला है register for IT day and carnival run इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि register for IT job fair के लिए एक वीडियो ऑलरेडी सेम चैनल पर अपलोडेड है, वो आप देख सकते हैं। तो जैसे ही हम register for IT day and carnival and run पर टच करते हैं, हमारे सामने ये इंटरफेस ओपन होती है। ध्यान रखिएगा, हैकेथॉन के लिए अलग से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आईटी जॉब फेयर में जाने के लिए आपको अलग से रजिस्ट्रेशन करना है और केवल घूमने के लिए और इसकी इवेंट्स को पार्टिसिपेट करने के लिए, एंजॉय करने के लिए आपको अलग से रजिस्ट्रेशन करना है। तो अब हम केवल ऐसे विजिटर, एज ए घूमने के पर्पज़ से जाने के लिए रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा, यहाँ कुछ आपको अपनी बेसिक डिटेल्स भरनी है। सबसे पहले आपको अपना नाम यहाँ पे भरना है, पहला नाम। दूसरा आपका लास्ट नेम यहाँ भरना है। तीसरा आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ मेंशन करनी है। उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस मेंशन करना है। फिर यहाँ पर आपको जेंडर मेंशन करना है। उसके बाद आपको अपना एड्रेस यहाँ भरना है। उसके बाद आपको स्टेट यहाँ चूज़ करना है। अगर आप राजस्थान से या इंडिया के किसी भी स्टेट से हैं, आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप इस विजिट को घूम इस फेयर को, इस IT day के मेले को घूम सकते हैं। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है। आपको कैटेगरी चूज़ करनी है कि आप क्या है, आप स्टूडेंट है, गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, कॉरपोरेट एम्प्लॉई है, डेलीगेट है, मीडिया पार्टनर है, स्टार्टअप है या जर्नल है, जनरल है सॉरी। उसके बाद में आपको अपना जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो मेंशन करना है। ध्यान रखिएगा, अगर आपको केवल IT carnival run में पार्टिसिपेट करना है तो आप इसको चूज़ करें कि हाँ आपको जो 19 तारीख को दौड़ होने वाली है उसके बारे में पार्टिसिपेट करना है तो आप यहाँ, आपको एक्सपो विजिट करना है तो इस पर भी टच करें, और आपको सेशंस अटेंड करने हैं तो आपको यहाँ टच कर देना है और नीचे सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, आपको सबमिट कर देना है। ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर डालना है। उस टेन डिजिट के मोबाइल नंबर को यहाँ डालने के बाद में आपको एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी के बाद में आप इसके प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, इसका जो लिंक है रजिस्ट्रेशन का वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उसको जब आप टच करोगे तो आपको ये इंटरफेस ओपन हो जाएगी, ये जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। अब एक बार इवेंट्स के बारे में देख लेते हैं। वैसे तो मैं डिटेल में बता चुका हूँ, एक वीडियो बना चुका हूँ, बट हाँ इसमें हम टाइम टेबल देखते हैं कि कितनी तारीख को कितने बजे कौन सी इवेंट होने वाली है। तो जैसे ही आप इवेंट्स पे टच करोगे आपके सामने ये ऑप्शंस ओपन होंगे। Mega job fair, carnival and run, mega hackathon, IT expo, drone show. तो बस अब हम ये कार्निवल रन के बारे में जान लेते हैं। कार्निवल रन जो है वो बेसिकली 19 मार्च को होगी। रजिस्ट्रेशन शाम को चार बजे होंगे। पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ करवाना है और उसके बाद में आपको जवाहर कला केंद्र जाना है जयपुर में। उसके बाद में IT day general registration for 21 और 20 मार्च को जो होने वाला है उसका रजिस्ट्रेशन भी इसी में होने वाला है। मेगा हैकाथॉन जो कि ऑफलाइन मोड में होने वाला है और ऑनलाइन मोड में होने वाला है, दोनों का टाइमिंग्स और डेट यहाँ दी हुई है। मेगा जॉब फेयर की डेट्स यहाँ दी हुई है। अब हम जानते हैं कुछ और इसकी इंफॉर्मेशंस को। तो बेसिकली 19-21 मार्च का ये प्रोग्राम रहने वाला है। में आप रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे भी लिंक दिया हुआ है, मेगा हैकेथॉन का लिंक यहाँ दिया हुआ है और रजिस्ट्रेशन जो जॉब फेयर के लिए है उसका लिंक यहाँ दिया हुआ है। अब कुछ पैरेलल सेशंस होंगे, उनके बारे में अगर आपको डिटेल्स जाननी है तो आपको ये जो डे वन की डिटेल यहाँ अवेलेबल हो जाएगी। जैसे ही आप डे टू पे टच करते हैं आपको डे टू के डिटेल्स यहाँ डिस्प्ले हो जाएंगी। जब आप डे थ्री पे टच करते हैं तो आपको डे थ्री की जो डिटेल्स है वो यहाँ पर दिख जाएंगी। तो ये कुछ इसका क्राइटेरिया रहने था, आप इसको और एक्सप्लोर कर सकते हैं और ज़रूर रजिस्ट्रेशन कीजिए। बहुत कम ऐसी इवेंट्स होती है जिसके अंदर हम लगभग सब कुछ एक साथ देख सकते हैं। जैसे इसमें लाइव म्यूज़िक बैंड होने वाला है, कार्निवल रन होने वाली है, जवाहर कला केंद्र में स्मार्ट विलेज रहने वाला है, जवाहर कला केंद्र में ही यूथ फिल्म फेस्टिवल होने वाला है और ये कुछ पुराने साल की ग्लिम्पसेस है। तो इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं आपसे 19, 20 और 21 को जवाहर कला केंद्र, राजस्थान कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज में। और अगर आप आने वाले हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट छोड़ दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Best wishes.